एक ऐसा शेर जो काफी लंबे समय से एक अप्रेंड में ही बना था जब उसमें वेल्यू बाइंग थी यानि 2020 में तब बढ़े इंवेस्टर ने उसमें अच्छा शेर समझ के या फिर अच्छा शेर वो था नहीं था वो तो हम जरूर देखेंगे इस वीडियो में उसमें और छोटे मोटे करेक्शन के बाद हमेशा ही अपने अप्रेंड में बना राता है इस चक्कर में रिटेल इंवेस्टर को लगता है सबका प्रॉफिट हो चुका है मुझसे ही कुछ छूट गया है तो हम लोग उसको चेज करना शुरू कर देते हैं और जैसे हैं चेज करते क को वहां से लगता है अरे यह क्या हुआ मेरे साथ तो कुछ गलत हो गया यहां पर कुछ हमा हमें ट्रैप किया गया ऑपरेटर का गेम शुरू हो चुका है से भी को कुछ ध्यान देना चाहिए या फिर कुछ इस तरह से बात है लेकिन मुझे क्या कहना है पहले यह आप समझ हो तो इसमें घलत कुछ नहीं है हमसे घलती बस इतनी हो जाती है कि हम बस चेज करते हैं इस चकर में कि इसका प्राफिट हो गया सबका प्राफिट हो गया हमसे रह गया तो कभी भी चेज जब हैं जब भी हम करते हैं या तो हमें अपने स्टॉप लॉस या फिर अपने रू को बिल्कुल मेंटेन करके हैं हमें उसमें एंटर एगजिट करना चाहिए अधरवाइस हमें ऐसा फील भागते वाइक लेफ्ट आफ्ट फील होगा और जब गिर रहा होगा तो हमें ट्रैफ फील होगा तो इसी चीज को देखने के लिए आज के इस वीडियो में हम काफे 2021 तक अच्छे लॉंग टाइम फ्रेम में इसने अपने आर उसी का 53 से लेकिन 60 का यानि बढ़ता जा रहा है बीच बीच में छोटे मोटे डिप आ रहे हैं लेकिन अच्छा खासा अपने को मेंटेन कर रखा है इस तरह से कंपनी की जो स्ट्रेंथ है यहाँ पर क्लेरली बता यानि कि इसमें 35% की जंप आई है जो एक अच्छी बात होती है हम सभी के लिए quarterly net profit के अगर बात करें यानि मास 20 से लेकर और अभी तक मास 21 तक आप वहाँ देखोगे 34% की जंप आई है net quarterly net profit में उसके इविड़्डा की बात करें यहाँ पर भी आपको जंप नजर आ रही ह आपको यहाँ पर 1.53 से 2.06 आ है तो यहाँ पर numbers हमें चीजें अच्छी लग रही है हम जिस share की बात कर रहे है वह अभी तक आपको समझवाँ आ चुका होगा ix की बात कर रहा है one of the best share में से एक इसका नाम आता है हमेशा ही मेरे radar पे रहता है फिर चाहे मेरे portfolio का हिस्सा हो क्या ना हो हमेशा है यह मेरे favorite पे रहता है और हमेशा मतले आप यह समा सकते हो इसमें tracking चलते रहती है इसमें क्या हो है कुछ Thursday के बात करें last Thursday के आसपास इसमें bulk deal हुई है अब bulk deal में कुछ share बेचे गए यानि कि Dalmia Power Limited इस इस नाम ने इस इन्होंने अपनी जो लगभक इन्ह यह 487.55 करोड आप यह समा सकते हैं जो ब्लॉक डिल हुए थे BSC में हुआ था अब according तो BSC bulk deal data के according देखें जो Dalmia Power ने लगभग 13.4 million share जो बेचे थे और प्राइस पर थे किस प्राइस पर 363 के आसपास तो यहां से इक इन्होंने अच्छी कहा से quantity में बेचा है उस दिल के ब होने वाली है या फिर हम सिर्फ चेज करते रहें यहीं से उनको कुछ left out पहले left out अब trap out कुछ इस तरह से feel हो रहा है बात करें डाल में अप उनकी डाल में पावर की बात करें तो अभी के उनके पास जो आप current holding रहे गिए इस company 3.71 के आसपास अभी में current holding रहे गिए जो पहल side की हमने जो भी है यो block deal उसको देखा अगर buy side की investment देखें किसने buy खरीदा एक investment firm है उन्होंने around 1.65 million जो share है IEX में उसी दिन buy किये थे किस price पर 362.68 तो यहाँ पर इतने price की उन्हें ने buy किये थे तो इसी block deal के चलते हुए यानि hand exchange हुए है same price लगभग लगभग वही है जिस price पर बेचा गया था उसी price पर दूसरी investment firm ने एक अच्छी quantity में buying की है तो वहीं से कुछ अभी share downtrend में आ चुका है ऐसा कुछ भी इसमें जोलजाल नहीं हुआ है हमें अच्छे level पर अच्छे share प trend में हो तब उसमें block deal होती है अक्सार हमने देखा था कोई ना कोई ता किसी ना किसी level पर profit booking करेगा और वहां से कुछ हमारे एक opportunity open हो जाते है जैसे कि share में open होते पर नजर आ रही है बागी चीज़ों हम जरूर देखेंगे लिगे सबसे पहले company कितने strong है कितनी weak है एक point हमने वहां देखा था बाकि देखेंगे sales growth का 5-3 एक साल में यहां देख सकतो 5-3 साल में ठीक था एक साल में यहां पर आपको dip नजर आ रहा है एक अच्छा खासा उसके बाद profit growth के आप यहां देख सो 5-3 साल में भी अच्छा था लेकिन इस साल आपको एक साथ के आसपास दिख बाकी parameter के उपर नजर डाले ROE return on equity के उपर तो आप यहां देख तो एक दम बहतरीन आपसा कह सकते हो 5-3 या फिर एक साल में अच्छा खासा इसको maintain किया है ROC के बाद करें वह हम देख चुके पिछले 2012 से लेके 2021 किस तरह से अपने ROC को maintain किया है या फिक चीजे है और एक शा नहीं है आप यहां देख तो किसी तरह का pledge नहीं है उसके बाद हमारे लिए होता है holding यानि share holding pattern majority जितने भी share है 36.81 जो है FIS के पास वहीं DIS के पास देखें 27 के पास है यानि कि अगर majority share देखा जाए तो smart money के पास है बाकी public कभी इसमें interest काफी बना हुए 34.93 के आसपास ही है और बाकी यहां promoter के पास इसमें कुछ भी नहीं है आपको zero दिखाई दे रहा है और अगर share holding pattern तो हमने देख लेगे करन के अगर बात करें या फिर किस तरह से इसमें अभी तक का पूरे picture रहा है अभी आप देखें तो 2018 से लेकर अभी तक का 2021 तक किसमें क्या था आप यहां कंपनी में 13 थे और यह चीज जों होती होती आज करिम 36 हो चुका है यानि कि अच्छा कासा multiply हो चुका है उन्हें पता है कि इस कंपनी के ताकत कितनी एक monopoly share है तो किस तरह से आगे भी इसमें इसी तरह के return या फिर इसी तरह के uptrend में रहने की पूरी पूरी इसमें expectation है D.I.S की बात के 33 के आसपास उनके पास था 2018 में और अभी 27 के आसपास है यानि कि इस से पहले December तक था आप यहां देख पाऊगे 36 के आसपास ही था यानि ज़रा से इस quarter more अपने holding को कम किया है कुछ हमने भी देखा बाकी चीज़े इतना तो expected है कि थोड़ी मोडी profit blocking तो हर level पर आता है बाकी पबलिक के पास 52 से आप देख सो 34 यानि पबलिक पबलिक का भी अच्छा खासा interest इसमें बनाई है हमने देखा है 27.91% के जो holding है वो D.I.S के पास है कौन से वो D.I.S कौन से mutual fund है अगर हम उनको देखने ही कोशिस करें तो आप देख से तो पराग पारी इसम में उनका investment है एडलवाइज small cap fund direct growth हुए उनका investment है और उसका बरोदा multi cap में है मिरेई asset का है UTI का है और मिरेई asset का मिरेई group के दो दो mutual fund के इस company में investment है तो इस तरह से हमें daughter way में समझ मा रहा है कौन से money किधर जा रही है इन सब के बाद अगर profit growth ते एक नजर डाले तो आप दे जानगालों की हमाने तो इस वक्त 62% उपर जो है इस वक्त इस शेर के उपर बुलिशनल लेकिन आपको क्या करना है आपको अच्छे सा अपनी research करनी है और उसके बाद ही कोई decision लेना है अब एक नजर अगर यहां डालने कि किस तरह से इस company अपने शेर होड़ों को return मना के द एक महीने में और one week में YTD की बात करें यहां भी company ना अच्छा ही perform किया यानि कि जितने भी लंबे time frame में आप देख सकते हो अच्छा perform किया बस short term में हमें hiccup है यानि कि हमें कुछ मौके दे रहा है आज की दिन जिस दिन ये video बना रहा है अभी भी आप देख से 2.82 के आसपा है वहीं बात करें डिलीवरी के 38% के डिलीवरी इसमें हुई है आज के दिन में और EPS का 7 का है dividend yields की कोई खास अच्छी है नहीं है नहीं 0.72 है इन सब के बाद अब हम देखते है एक नजर इसके चार्ट के उपर अब आपके सामने IEX का यानि कि one week का चार्ट open हो चुका है प तो इसलिए एक अच्छे खासे consolidation phase पर रहा बॉलिंजर बेंड के अगर आप जो लोग इसको अच्छे समझते हैं तो समझ पा रहे हो कि जब भी इसमें squeeze होता है जब भी है बुलकुल आप समझते हैं नेरो इसकी range काफी चोटी हो जाते है तो इसमें एक chance हो जाता है कि कि किस इस भी तरह को होगा एक बड़ा मूव आ सकता है यह weekly time frame पर इसमें जैसे ही इसन अपने यह breakout किया था इस box को और उसके बाद किस तरह से आपको इसमें एक move देखा गया है यह हर time frame में होता है पांश मिनिट में दस मिनिट में भी one day में one week में भी जब भी इसमें squeeze होता है या यानि हमने देखा कि पैसा को almost पूरा दूगना कर चुका है साल में अब यहां से जिन लोग जिन investor ने definitely यहां March वार्च में लिया था यह सम्हाव यहां March में पिछले definitely यहां पे कुछ profit booking तो आएगी ही आएगी अब ऐसरे में आएगी तो यही bulk bulk deal के थूरी block deal के थूरी ही और यह volume आपको बता रहे है कि उस दिन यह चीज हुई थी जो हमने अभी देखा था डालमया भारत वाली स्टोरी अब यहां से क्या हो सकता है अभी कुछ time यह हो सकता है पिछले 3 मिक से लगाता है यह profit booking चली तीन red candle यहां से बन चुकी है अभी इसमें जो major जो सबसे पहला का moving average है यहां पर हमारे लिए important होगा लेकिन इस चीज को अच्छे समझने के लिए हम चलते हैं one day के अब यहां देख पाएंगे अच्छे से यहां से block deal हुई थी यहां पर और उसके बाद धीरे-धीरे करके share उस दिन gap down भी हो ता 5% नीचे खोला था और उसके बाद धीरे- गया हो तभी वह अच्छा ट्रेड हो सकता है otherwise अच्छे ट्रेड में हम इसके top पे ले ले हो अगरे 6 या 7 महने तक उसमें फसे रहे तो हम लोग definitely उस company को बुरा ही बोलेंगे अब ऐसे में इसका जो support निकल के आ रहा है आप यहां देख पाऊगे सबसर पहले इस range के आसपा support निकल के आ रहा है इसका जो somehow वही जो 320 के आसपास है उस level के उपर हमें नज़र रखनी चाहिए क्या वहाँ sustain कर यह वहाँ sustain नहीं जो वहाँ support लेता है एक दो दिन ऐसे नहीं पहले दिन देखना जरूरी बनता है क्योंकि इसमें block deal हुई है कुछ profit booking इसमें बनता है इतना अच्छे range के बाद या फि पर 311-310 के आसपास 300 का ऐसा level होगा जहां इसको support लेना होगा और जहां से एक अच्छा buy हो सकता है उपर की level से आप यहां देख सकते हो कुछ time पहले जभी 400 के level था इस 400 के level से अभी आपको 346 यानि 50 point का almost correction आ चुक है अगर यहां से सम्हाँ हमें थोड़ा और correction इस level के यानि 300 से लिए 320 के आसपास जहां भी यह support लेगा कोई नहीं बता सकता कहां पर support लेगा market है हमसे support and resistance के basis पर analysis करी सकते हैं तो वहां पर हमें इसमें definitely कुछ initiative लेना चाहिए वो भी अगर यहां पर रुखता है तो कहीं नीचे जाता है कहां रहता है वो तो देखने वाली बात होगी लेकिन share अच्छा है किस तोरह से return बनाके दिए आगे भी कुछ इसकी journey ऐसी continue रहेगी बास हमें अच्छे शेर को अच्छे level पर buy करना है चल यह काफी बातें कर लिए हमने इसके उपर अगर आपके बास डिमेट अकाउंट है डिस्क्रिप्शन में लिंक है आप थोड़ी मैनर जरूर लगती है आपका एक like और subscribe हमें काफी motivate करता है next video बनाने के लिए thank you so much